एक स्टूडेन्ट और एक टीचर की बीच में अफेर हो जाता है पर ट्विस्टब आता है जब एक टीचर एक बहुत ही डेडली राज चुपा रही थी यह राज सब कुछ बरबाद कर सकता है यह राज क्या था यह हम आज के हमारी मुवी ब्लाइक आयलेट यह 2021 की एक जर्मन थ्रिलर मुवी में देखेंगे अगर आपका वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी तरीके एक्स्मेलेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम एक ओल लेड़ी को बीच पर देखते है दूर से उस उस पर को पर बचाने की कुशिश की कि तुम्हें अपने फादर को माफ कर देना चाहिए इसे के बारे में घर जाते वक्त जब वो बात करें थे तब यह अचानक से आगे से गाड़ी आती है यह गाड़ी उनके उपर यह आ रही थी तो जोनस के फादर ने अपने आपको बचाने की क पुरा लगता है जोनस की एक फ्रेंट थी जिसका नाम था नीना नीना जोनस को बहुत लाइक करती थी उसके पास जाकर उसे हो सहारा देती है नेक्स मुमेंट पर फेटरिक जोनस से मिलने के लिए वो गहते कि अगर तुम मेरे साथ रहना चाहो तो रह सकते हो तुमारे फा कर एक साथ स्कुल में जाते हैं स्कुल में इनकी नई टीचर आई जिसका नाम था हेलेना कहे थी कि मेरे साथ बाहर चलो उन्हें वो बीच पर लेकर जाती है उसने कहा कि तुमारे लाइंग्वेस टीचर का एक्सिडेंट हो गया है इसी वज़े से कुछ दिनों के लिए में सिखाने के लिए आई हुई हो लाइफ में कब क्या हो जाए इसके बारे में हम प्लान नहीं कर सकते तो लाइफ जैसे आती है वैसे हमें इंब्रेस करना चाहिए आज वो पूरी क्लास बीच पर लेती है इनकी टीचर का इस तरहें से एक्सिडेंट की वज़े से गाइप हो जाना कि नीना और उसकी फ्रेंड जूल को बहुत ही अजीब लगा था वह जादा हेलेना को लाइक नहीं करते हैं प्रेक में हेलेना जोनस और उसके फ्रेंड के पास है वह गहती है कि मैं ज़रा शिफ्टिंग कर रही हूँ उसमें मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए यह सब के लिए मांब जाते हैं मोझे सकते हैं कि जोनस और नीना एक दुसरे के बहुत अचया फ्रेंड थे काम करते ही जोनस और उसका फ्रेंड यह हेलेना को चेक आउट करता है नीना नीचे काम कर रही थी और कुछ चीजों के लिए क्लॉजेट चेक करती है इसमें उसे एक बैग मिला पर यह देख पाती इससे पहले हेलेना उसे रोक लेती है फिर से उसने उसे काम पर लगा दिया काम करते करत यह जोनस से अफसेश थी यह सब सामान अब किसी को मिलना पाए इसलिए उसे जला देती है अगली सुपा जोनस जब मॉर्निंग रन कर रहा था तो हेलेना भी उसके पास आगे उसे नीना के बारे में पुछती है और कहती है कि क्या तुम दोनों कपल हो जोनस कहता है कि अब सी पोएम लिखकर लानी थी जोनस ने अपनी पोएम कंप्लीट कर ली पर नीना को कंप्लीट करने में जड़ा तकलिफ हो रही थी तो उसके पास आजाती है उसे चलने में हेल्प करता है और कहता है कि तुम पूड़ी और कि थरा चल रहे हो यह दोनों इस पर बहुत अस्त सकते हैं अच्छा टाइम स्पेंट करते हैं एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी पोएम लिखते हैं ग्रैंट फादर ने इने देखा और नीना से कहते हैं अगर तुम जहाओ तो डिनर के लिए रुख सकती हो नीना डिनर के वाक कहती है कि जोनस भी अपने फादर की तरह एक ब वो कहती कि नीना की पोएम तुमने लिखी है जोनस इसके लिए उसे स्वारी कहता है हेलेना ने कहा कि तुम मुझे नाम से पुकर सकते हो क्योंकि यहाँ असपास कोई भी नहीं है हेलेना कहती कि तुम बहुत ही टालेंटेड हो पर आगे से ऐसा कुछ भी मत करना अगर तु कैसे वो अपने कपड़े चेंज कर रही थी हेलेना उसकी व्राइटिंग पर दिया उसे वो बहुत अच्छी लगी उसकी आखों में आसू आ गए थे जोनस उसके आसू बोशता है और यह दोने एक दुसरे को किस करते हैं उसके बाद वो इंटिमेट हो गए थे अगली दिन कुछना गुष्टों चल रहा है आज वहने नोटिस करती है तो जिस तरीगे से हेलेना जोनस को हाथ लगाती है तो इससे वो बात वो कंफर्म कर सकती थी नेना को इस बात से बहुत ही बुरा लगा लास के बाद उसने हेलेना से बात की उसने कहा कि मैंने मेरी पोएम नहीं जोनस ने मुझे हेल्प की थी लिना ने जूट का अग कि हम दोनों बहुत दिनों से एक साहर है लेना कहते कि तुम वह लगा प्रिटर नेक्स सद्क Smww खुद राइट करना गर जाता है नीना ने जोनस से कहा कि मैंने हेलेना को बता दिया कि मेरी पोएम तुमने ही लिगी थी जोनस कहता है कि उसे पता है उसने मुझसे इसके बारे में बात कि थी ये बात नीना को वियर्ड लगी क्योंकि हेलेना प्रिटेंट कर रही थी कि इसके वेज़े से वो कभी भी बात नहीं करते थे सब कुछ सावान देखते हो है जोनास को अपने बचपन की गाड़ी दीखती है उसे अपनी मदर की बहुत याद आती है वो रोने लग क्या था तो नीना ने उसे साहरा दिया और यह दोनों किस कर लेते हैं वो गहते कि मुझे पता है तुम लोगों को खोने से डरते हो पर में तुमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाओंगी अभी दोनों कपल बन चुके थे नेकसे में हम देखते कि इनकी स्कूल की 50th anniversary थी फेटरिक उनीके स्कूल में पढ़ाते थे तो उन्हें लेक्चर देने के लिए बुलाया क्या जोनस सब घर पर लेकर जाते हैं और रात में नीना ने जोनस से इसके बारे में पात की जोनस इस बात को इग्नोर कर देता है नीना ने कहा कि हेलेना ने अपने हेर्स भी कट कर लिये थे जैसे हो किसी और की तरह दिखना चाहती थी जोनस उसे पागल समझता है तो इस बात से इन दोनों में जगड़ा हो गया और निना रोते-रोते घर पर चले के बीज राद में चुपके से हेलेना जोनस के पास बोचाती है और यह दोनों इंटिमेट हो गया सुबह लेट उठी तो डर कर सलोली सलोली घर से बाहर निकल जाती है उसे घर से बाहर निकलता हुए नीना ने देख लिया था वो जोनास के लिए कुछ लेकर आया थी ये डोर पर ही रख देती है क्योंकि उससे गुस्सा हो गई थी कल्रा जो भी हुआ था इसके बाद फेटरिक एक ओड लेटर खोल कर देखते है स्कूल में जूल और नीना जब रनिंग करें थे तो जूल ने कहा कि हेलेना की वज़े से फेटरिक को प्रावलम आया था ये बात बहुत ही वियर्ड थी नीना इस बात को पहले डाउट करें थी पर जूल को भी यही लगा था तो इस वज़े से पर्शू करने के लिए रेडी हो जाती है कल के बाद फेटरिक ज़रा डर गए थे वो जोनस को स्कूल चाने से मना करते है उन्होंने हेलेना के बारे में जोनस से पूछा जोनस पूछता है कि क्या आप उन्हें जानते हो फेटरिक करता है कि उस तरीके से दिखने वाली एक टीचर को में जानता था जोनस उनके बात नहीं मानता और स्कूल में आ गया नीना लाइबरेरी में जाकर ओर लियर बोक की इंक्वारी करती है इंक्वारी करते होए हेलेना ने उसे देख लिया नीना ने नोटिस क्या कि हेलेना की तरह दिखने वाली एक लेड़ी उनके स्कूल में टीचर थी जोनस स्कूल में आने के बाद जूल से बुछता है कि नीना का है जूल ने कहा क्यों लैबरेरी में है नीना को जब बात पता चली तो हेलेना उसके पास आ गए थी नीना बुछती क्यों टीचर और तुम्हारी बीच में कनेक्शन क्या है हेलेना इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुश्चा होगे और वही पर उसका गला घोटने लगे उसका मुः बन करकर उसे माड डाल दिया जोनस नीना को ढूंते वे लैबरेरी में ही आ रहा था हेलेना उसे देख कर भारा जाती जोथ दीए वो बुछती कि तुम पूरी सुभा कहा थे जोनस ने कहा कि मैं नीना को ढूंट रहा हूँ हेलना कहती कि अभी अभी लाइबरेरी से आई वो वहाँ पर नहीं है हेलना ने जो भी किया इसके बारे में उसे बहुत बुरा लगता है वो निना को लाइबरेरी के बॉक्सिस के पीछे छुपा दे दिया इसके बाद वो स्कूल के सप्लाय से एक ब्लैंकेट और कुछ रोप लेकर आ दिया सबसे चुपते चुपा दे उसने निना की बॉड़ी को कवर अप कर दिया और पीछे के डोर से अपनी गाड़ी में रख दे दिया निना के बाइसिकल अभी यही थी तो उसे भी अपनी गाड़ी में रख दे दिया जोनस हर जगावर निना को ढूड़ने की क पूशिश करता है तो उससे कहीं भी नहीं मिल दी उसने आकर अपने फ्रेंट से बात की तो जूस कहती को लाइबरी में थी शाम में हेलेना डेट बॉड़ी लेकर सी के पास आई उसने बाइसीकल और बॉड़ी वही रख दी यानि सबको लगे कि निना की डेट स्विमिंग कर करते वक्त हो गई शाम में फेट्रिक हेलेना के घर के बाहर पहुच कहे थे यह दोनों एक दूसरे को खिड़के से देखते हैं वह बाहर से लोट जाते हैं रात में जोनस हेलेना से बात करने के लिए उसे अपने घर बर बुलाता है हेलेना घर पर पहले कुछ गुलियों की पाउडर बनाती है जिससे आदमी मर सकता है यह वो अपने साथ लेकर आई जोनस हेलेना से कहता है कि नीना कायव हो गई है हलेना कहती कि मैंने उससे लाइबरेरी में बात कि थी उसे हम दोनों के बारे में पता चल गया था उसने घर से बाहर आते हुए मुझे देख लिया जोनस कहता है कि तुम्हें इस तरीके से रात में मेरे घर पर नहीं आना चाहिए था हिलेना ने कहा कि तब तो तुम्हें बहुत अच्छा लगा था उससे रिलाक्स करने के लिए कहती है कहती है जाओ और अपनी राइटिंग पर ध्यान दो जोनस कहता है कि मेरे grandfather को नहीं लगता कि मैं एक अच्छा writer हूँ Helena कहते है कि उन्हें कुछ भी पता नहीं है तुम्हें एक बहुती amazing writer हो तुम्हारी book बहुती famous हो जाएगी अब हम दोनों break up कर लेते हैं नीना का भी गुसा शान्त हो जाएगा तुम्हारे बच्चे होगे और आगे की लाइग बहुती अच्छी होगी ये कर वो जाने लगी पर जोनस उसे रोक लेता है ये दोनों फिर से एक दुसरे के साथ intimate होगे जो wine हेलेना ने जोनस को दी थी ये उसने बहुती कम भी थी तो इसका बहुती थोड़ा असर उस पर पढ़ता है आज रहा तो फेटरिक के बास बहुती लेड़ घर बरा है फेटरिक कहता है कि तुम कहा थे फेटरिक को पता जल गया था कि जोनस हेलेना के साथ है जोनस ने कहा कि हो मुझ पर बिलिव कर दिया वो आप की तरह नहीं है सुबा फेटरिक जोनस को उठा कर गयते है कि नीना की टेट बोड़ी मिली है सब लोग जल्दी से वहावर बहुच गये फेटरिक को शौक लगता है और वो भी नीचे गिर गये हस्पिडल में उन्हें एडमिट किया जाता है और अब वो स्टेबल थै जोनस और उसका फ्रेंड नीना को लेकर बात कर रहे थै जोनस ने कहा कि नीना की स्विमिंग बहुत ही अच्छी थी इस तरीकिसे उसकी टेट नहीं हो सकती नीना की फ्रेंड जूल यहा बराती है और उससे बुछते है कि मरने से पहले तुमने निना से क्या बात की थी जूल गयती कि हेलेना के बारे में इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए निना लाइबरी में गई थी इस सब मिलकर फिर इसके बारे में रिसर्च करने लग जाते है इन्होंने एक येर्बुक देखा उसमें से हेलेना ने उसकी फोटो जिसमें थी इसका पन्ना फाट लिया था वो डारेक्ली फेट्रिक के पास हॉस्पिटल में पहुच जा दिया जोनस और उसके फ्रेंड कुछ रिसर्च करते हैं उससे उन्हें पता चला कि हेलेना की तरह दिखने वाली एक टीचर की टेथ हो गई थी उसने भी समुन्दर के पास सुसाइड की थी हेलेना ने फेट्रिक से बात की कहा कि मेरी मदर तुमसे बहुत ही प्यार करती थी इसका मतलब जिसने सुसाइड की थी वो हेलेना की मदर थी हेलेना ने कहा कि मेरी मदर को लगता था कि तुम अपनी फैमिली हमारे ले छोड़ दोगे जब तुमने उससे ब्रेक अप किया तो बहुत ही जादा तूट गई थी वो मुझे समुन्दर के पास लेकर गई मैरे सामने उसने सुसाइड कर ली थी तुमने मुझे सब को छेन लिया था और इसी वज़े से तुमारी पूरी फैमिली को मारने की मैंने ठान ली जोनस उसे बाहर ले जाकर बोच्टा है कि यह सब चल क्या रहा है तुमारे मदर और मेरी ग्रैंट फादर की बीच में कनेक्शन क्या है हेलेना गयती कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दियू हम पहले कॉफी बितया है कॉफी बनाने के लिए अंदर गई फेडरिक के बेड को खिड़की में लगा दिया जिससे उने देख पाए कॉफी में उसने गोलिया मिला दी थी जोनस ये कॉफी बिता है और हेलेना ने उसे सब कुछ सच सच बता दिया ये सब सुनकर जोनस को शौक लगा वो अपना होश खोने लग गया था इनके गार्डन में एक पॉंट था जिससे घसिट दोए लेकर जाकर जोनस को डुबा रही थी जोनस उपर आने की बहुत कोशिश करता है पर हेलेना ने उसे डुबा दिया वो पुरी तरीके से नीचे चला जाता है और फिर से उपर आ गया एक दर डा लेकर उसने जोर से हेलेना को मारा वो भागते भागते घर में आ गया फेटरिक जोनस को हेल्प करने की कोशिश करते है पर वो अब कुछ भी भोल नहीं पाते वो पुरी तरीके से पैरलाइस्ट हो गये थे वो अपने पानी का जग नीचे गिरा देते है घर में आने के बाद हेलेना डारेकली जोनस पर अटेक कर दिया गला दबा कर उसे मार डाल रही थे तब जोनस ने जग से एक लास लिया और उसके सीने में डाल दिया इसी के साथ हेलेना की टेथ हो गई ग्राइन फादर के बास एक लेटर था इस लेटर में हलेना की मदर ने उससे कितना प्यार कर दी थी इसके बारे में लिखा हुआ था वेटरी के गलती की वज़े से उसकी पूरी चनरेशन को भूगतना पड़ा इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एकस्पेशन चलागा तो प्लीज से लाइक और कमेंट शरूर कर दीजाएगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोटिवेशन आइकन दानों में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमू के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखें